हेलो दोस्तो हाइँ प्रणाम हमारे यूटूब परिवार कैसे हैं आप लो मैं विल्कुल अच्छी हूँ आशा करती हूँ आप लोग भी अच्छे होंगे तो दोस्तो आज मैं अच्छे त्रीतिया के बारे में आप लोग को कुछ जनकारी दूंगी और आप लोग हमारे यूटूब पे इन्डी तक बने रही है और देखिए कि अच्छे त्रीतिया कब पढ़ती है कब समाप्त होती है किस डेट को है तो मैं अपने यूटूब के माधन से आप लोग को बता रहे तो दोस्तों मेरा मतलब कोई आपको ठेश पहुचाना नहीं है बस बिसेश जनकारी दे रहे हूं तो अच्छा लगे तो कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा अच्छे त्रीतिया पे क्या-क्या खरीदना चाहिए कौन-कौन सी चीजे खरीदने से घर में धन की बढ़ोत आता है और क्या लेने से धन की बढ़ोतरी होती है माल अच्मी घर में आती है तो दोस्तों पहले तो मुझे विजानकारी नहीं थी लेकिन धीरे-धीरे जैसे-जैसे मैं बढ़ती गई वैसे मैं इस पे ध्यान दी कि नहीं यह सही है तो अच्छे त्रीतिया किस डेट को अच्छे चीजे बताओंगी और मेरी बातों पर विसेश ध्यान दीजिएगा और आप लोग यह श्योर करिएगा क्योंकि अच्छे त्रीतिया 10 माई को पड़ रही है कब पड़ रही है किस डेट को कब किस समय किस टाइम समापन हो रहा है मैं अभी जस्ट बता रहे हूं त दोस्तों ध्यान से मेरी बात को सुनिए मेरी वीडियो को देखिए और मेरी वीडियो पर इन्डि तक बने रही है और मैं अभी जस्ट बता रहे हूं तो ध्यान से सुनिए वैसाख मा के सुक लपक्ष की तृतिया तिथी 10 मई 2024 को सुबर 4 बजकर 17 मिनट पर शुरू होगी और इस तिथी का समापन 11 मई 2024 को प्रात दो बजकर 50 मिनट पर होगा तो दोस्तों एक चीज मैं और बताना चाहरे हैं कि क्या पांच चीजे आज के दिन खरी ना सारी अच्छे तृतिया पर पांच चीजे कौन कौन सी खरीदारी करनी चाहिए कौन कौन सी लेनी चाहिए तो दोस्तों हम हैं मिडिल क्लास से और इस दिन लोग गोल्ड खरी दिते हैं गोल्ड की कोई भी चीज़े च्छोटी हो या बड़ी हो या या यदि आपकी जैसे कैप्सिटी है तो इसके अलावा पहला हो गया गोल्ड और दोसरा हो गया कि एक कच्ची मिट्टी की दिया तिसरा हो गया पीतल का वरतन और चाओथे नंबर पे आप लेंगे कलस पीतल का कलस भी ले सकते हैं दोस्तों और पांच में नंबर पे मालीजे बाइदवे सब के पास पैसे नहीं होते दोस्तों कि अच्छे तिर्किया पे बहुत सारी खरिद सकते हैं बढ़ हमारे पास पैसे नहीं है तो हम चोटी चीजों से ही अपने मालक्षमी को घर में बुला सकते हैं और एक गनेश जी की वह बनाईए चिन्य बनाईए स्वास्ति बनाईए और कलस रखिए और पीतल का कलस खरिद लीजिए रख लीजिए और अच्छे से करिए अच्छे त्रितिया पर और खरदारी जरूर करिएगा इससे घर में लच्मी आती हैं धन की बढ़ोतरी होती है धन्य धान्य हमें प्राप्त होते हैं और इससे हम आनंदित होते हैं प्रफुलित होते हैं दोस्तों ज्यादा इसमें खर्च नहीं है तो आप भी करिए और मैं भी करूं और हमारे यूटूब परिवार जो भी है हमारे वीडियो के मात्यम से सुन रहा हैं तो आप लोगी शुरू कर दीजिए कि अच्छे तृतिया कब पड़ती है धान में रखिएगा साल में एक ही बार पड़ती है मैं मंत में तो आप लोग मैं मंत में चाहें किसी तो मैं अपने माद्यम से आप लोगों को बता दी दोस्तों की अच्छे तृतिया कब पड़ती है किस टाइम उस बार मएं में 2024 कब पड़ रही है किस समय समाप्त हो रहे तो सब अपने मैं वीडियो में आपको बताई हूं तो दोस्तों हमारी वीडियो एक कैसी लगी आप लोग कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा और अच्छे तृतिया पे जरूर यह पांच चीजे जो मैं बताई हूं यह आप अच्छे तृतिया पे जरूर खर दिएगा क्योंकि मैं खरती हूं दोस्तों तो पहले जैसी मेरी परिसानिया नहीं तो आप लोग भी अच्छे तृतिया पे कुछ खरदारी करिए और ज़रूरी नहीं कि गोल्ड जैसे जो आपकी कैप सिटी है जो मैं पांच यह बताई हूं तो जो आपकी कैप सिटी है उसके हिसाब से आप ले सकते हैं तो दोस्तों मैं भी हर साल अच्छे तृतिया पे कुछ ने कुछ खरदारी करती हूं तो इसलिए मैं सोची हूं और मेरे दिमाग में आया कि मैं अपना जो भी तरीका मुझे अच्छा लगता है जो भी मुझे पुजन पाट अच्छे लगते हैं जिसे हमें धन्यदान की प्र तो दोस्तों यह आप अच्छे तृतिया पे खरदारी जरूर करिएगा पांच चीजों पर अमारे बातों के ध्यान दीजिएगा यह चीज आप जरूर खरी दिए और देखिए एक बार आजमाईए क्योंकि किस्मत कभी भी खुल सकती है किसी की और मेरी वीडियो कैसी लग मेरी दो कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा और एंड़तक बने रहिए गां कि मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है अधर अच्छे तृतिया के बारे में पुजन पार्ट कैसे होता है कैसे किया जाता है क्या खड़दारी होती है कप पढ़ रही है किस डेट को में 24 वाकी थिपिशोन के बारे में अप लोग को बताती रहोंगी कि कि कभ पढ़ेंगे बहुत सारे लूग बोल correctly आते हो वि dentro अपटें और चैला कि अपायाई से ख्रेदा जाता है की एंपला जंद कारी नहीं हैं तोई कि पहले मुझे भी नहीं था अब बिस्टेस्ट रंकारी हो गया है और मैं असमा आई मुझा पाठ की अच्छे कृतिया पे खरडारी की और बढ़ोत्री हुए तो आईए आप लोग भी अपनी बढ़ोत्री करिए अच्छे की कुजा किजिए कलस रखिए और स्वास्तिक बना अधिये गनेश जी का प्रचमी जी का आगमन करिए और हमारे वीडियो पर इन्डी तक बने रही है और दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए और कमेंट बाक्स में जरूर बताइएगा कि हमारे वी अच्छे त्रितिया के बारे में हर साल जानकारी लेकर मैं जरूर आओंगी दोस्तों मैं पढ़े वीडियो डालती हूं बट यह साल में एक ही बार यह वीडियो बनेगी जो अच्छे त्रितिया की वीडियो होगी अच्छे त्रितिया बहुत लोग मनाते हैं और सीटी में बहुत जादे लोग जानते हैं इस चीज को या पढ़े लिखे जो भी है तो यह निउस्पेपर में भी आते हैं और आजकल तो सब के पास स्मार्ट कॉन हो गया है दोस्तों तो सब को पता चल जा रहा है और अभी हमारी माताएं बहने गाओं की जो रहने वाली है अभी भी विसेश जनकारी नहीं है इस बारे में तो माताएं बहने गाओं की जो रहने वाली है पारंप्रित तरीके से पूजा करती हैं बट इस पूजा को नहीं जानती है कि अच्छे कृतिया का पूजा होता है या हमें कर बाव है इस चीज का आज भी गाओं में और बहुत सारे लोग जानते भी होगे आशा नहीं है बट जो नहीं जानते हैं वो अमारे वीडियो के माध्यम से जान जाएंगे और जान लें और इंड तक बने रहें दोस्तों कि मेरा नाम इन्गुयादो है मैं बनारस से बिलॉंग करती हूं रहने वाली तो प्रोपर गाज़ी पूर की हूं मेरा मत्री का सबट में हैं यहीं पर अपना चोटा सा घर है हो धो दोस्तो और है मैं चलती हूं यह को अभी आच्छेत्रिक्टिया की वीडियो मैं निस्त यह में लेकर आंगी यानि की 2025 में कर वागी तो पढ़ दे विडियो पढ़ते रहेंगे दोस्तोर देखी और यह जो है पुजा वाला अच्छे तुल्किया पुजा वाला यह जो मैं नेस्ट यह में सेकेंड टाइम में लेकर आओंगी तो मारे वीडियो पर इंड तक बने रही है हमारे वीडियो कैसी लगी कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा दोस्तों मैं बहुत खुश हूं कि मेरे टूक पड्रीवार मेरा सपोर्ड करें मुझे देखें और लाइक करें कमेंट करें तो मैं चलती हूं दोस्तों पुणाम नमस्कार यदि हमारे वीडियो में कोई भी आपको ट्रोटी मिले तो उसके लिए मैं छमाचाथती हूं और बाय दोस्तों डेस्टे मिलेंगे For now, Namaskar